Hello boss, इस वीडियो में आप सीखने वाले हो MS Paint के अंदर 30 शॉर्टकट की। आपको बता दें कि आप कोई भी अगर शॉर्टकट की सीखते हो तो होता यह है कि आपका स्पीड दुगना हो जाता है, ठीक है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें। मैं हूं मिलन, computer zee 9 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए सर शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ड्राइंग को बना लेते हैं। इसके ज़रिए हम लोग जो है सारे शॉर्टकट को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो ये आपका ड्राइंग बन चुका है, ठीक है। तो चलिए सर MS Paint का सबसे पहला शॉर्टकट को देखते हैं। सबसे पहला शॉर्टकट है आपका कंट्रोल के साथ A। जैसे ही आप कंट्रोल के साथ A press करोगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका ड्राइंग एरिया पूरा सेलेक्ट हो चुका है। आपको यहाँ पे एक रनिंग लाइन शो हो पा रहा है। इसे थोड़ा यहाँ से जूम आउट करते हैं तो आप यहाँ से देख पा रहे हो ये आपका ड्राइंग एरिया पूरा सेलेक्ट हो जाता है कंट्रोल A press करने के बाद। इसे वापस जूम इन कर लेते हैं, ठीक है। कंट्रोल A press करके आप सेलेक्ट ऑल कर सकते हो। उसके बाद आप इसे चाहो तो इरेज भी कर सकते हो या फिर आप अपना यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट शॉर्टकट जो है हमारा कंट्रोल के साथ B। Control के साथ B press करोगे तो ये आपका बोल्ड होने वाला है। इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ से आपको कुछ टाइप करना होगा। मैं यहाँ से टाइप कर लेता हूँ MS Paint type कर लिया गया। अब जो है यहाँ पे बोल्ड करने के लिए सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना होगा। कुछ इस तरीके से आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली कंट्रोल के साथ B press करना है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो कंट्रोल B press करने से आपका ये MS Paint bold हो रहा है। नेक्स्ट शॉर्टकट जो है कंट्रोल के साथ C यानी कॉपी करना। कॉपी करने के लिए MS Paint में आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से MS Paint को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको कंट्रोल के साथ C press करना है। तो ये आपका कॉपी हो चुका है। कॉपी होने के बाद आप इसे कंट्रोल के साथ V press कर लें यानी आप पेस्ट कर लें तो आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका कॉपी हुआ MS Paint। जैसे ही आप कंट्रोल के साथ भी प्रेस करते हो यानी पेस्ट करते हो तो ये आपका ड्राइंग एरिया में आ रहा है। नेक्स्ट शॉर्टकट है कंट्रोल के साथ X यानी कट करना। कट करने के लिए सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना होगा। आपका यहाँ पे जैसे MS Paint अभी सिलेक्टेड है। सिलेक्टेड का यह पहचान है कि आपको चारों साइड यहाँ से डॉटेड लाइन शो हो पा रहा है, ठीक है। तो कंट्रोल के साथ जैसे ही X press करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे MS Paint जो है ये आपके ड्राइंग एरिया से गायब हो चुका है, ठीक है। आपको ऐसा नहीं समझना है कि ये आपका डिलीट हो चुका है। एक्चुअल में जब भी आप कट करोगे तो ये आपका रैम में जाके स्टोर हो जाता है। उसके बाद अगर आपको फिर से लाना हो तो आप सिंपली कंट्रोल के साथ भी प्रेस कर लें तो आपका यहाँ से MS Paint आ चुका है। अब इसे जहाँ पे भी आप चाहो रख सकते हो।
तो चलिए सर नेक्स्ट शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं। कंट्रोल के साथ N। अगर आपको एक न्यू ब्लैंक पेज लेना हो तो आपको सिंपली कंट्रोल के साथ N press करना है, ठीक है। अब यहाँ जैसे ही कंट्रोल के साथ N press करोगे तो आपके स्क्रीन पे एक विंडो आ रहा है जिसमें आपको यहाँ से do you want to save changes to untitled, यहाँ पे जो सर आपका ये ड्राइंग है ये अभी सेव जो है अनटाइटल्ड करके, यानी इसे हमने अभी तक सेव नहीं किया है, इसलिए अभी आपको यहाँ पे अनटाइटल्ड करके शो हो पा रहा है, ठीक है। अगर आप इसे सेव करना चाहो तो ठीक है, नहीं करना चाहो तो आप don't save करोगे तो ये आपका एक न्यू ब्लैंक पेज आ जाएगा। तो फिलहाल इसे एक सेव कर लेते हैं, यहाँ से सेव पे क्लिक करते हैं और यहाँ से डेस्कटॉप पे इसे कुछ नाम से सेव कर लेते हैं। इसे मैं सेव कर लेता हूँ MS Paint के नाम से। ये आपका सेव हो चुका है। सेव होते ही आप देख पा रहे हो ये आपका पेज ब्लैंक हो चुका है। हाँ जी सर, तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट शॉर्टकट है वो है आपका F12। जैसे ही सर आप F12 press करोगे तो आपके सामने यहाँ से सेव एस का एक विंडो आ चुका है। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, आप सेम जो है आप ड्राइंग को बार बार सेव कर सकते हो। इसमें बस आपको करना ये होगा कि फाइल नेम में आपको थोड़ा सा चेंजेस लाना होगा। जैसे अभी आपका MS Paint है तो यहाँ से आप MS Paint 55, मैं इसे जो सेव करना चाह रहा हूँ इसे मैं एक नया नाम दे रहा हूँ MS Paint 55 करके, ठीक है। आपको यहाँ पे बता दें कि सेव एस में जो है आपको कम से कम एक लेटर आपका अलग रहेगा फाइल नेम, तो आप इसे बार बार सेव कर सकते हो, ठीक है। इसे इस तरीके से सेव कर लेते हैं। तो आप जैसे ही यहाँ से मिनिमाइज करोगे तो आप यहाँ डेस्कटॉप पे देख पा रहे हो सर, एक तो MS Paint आपका है, दूसरा MS Paint 55 करके है। इस तरीके से आप किसी भी ड्राइंग को बार बार सेव करना चाह रहे हैं तो आपको बस सिंपली उसमें से एक लेटर डिफरेंट रखना है तो आपका ये सेव हो जाएगा। तो सर आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट शॉर्टकट को देखते हैं। कंट्रोल के साथ P, जैसे ही कंट्रोल के साथ P press करोगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो आपके सामने यहाँ पे प्रिंट का विंडो आ चुका है। यहाँ से अगर आपको प्रिंट करना हो तो आप यहाँ से अपना प्रिंटर सेलेक्ट करके और यहाँ से आप जितना कॉपी निकालना चाहो यहाँ से सेलेक्ट करके प्रिंट कर सकते हो। तो सर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट शॉर्टकट को देखते हैं। कंट्रोल के साथ जेड, कंट्रोल के साथ आपका जेड हो जाएगा अंडू। कंट्रोल जेड जैसे ही प्रेस करो ये आपका अंडू होने वाला है। आपका जो लास्ट एक्शन था उससे आप बैक चले जाओगे, ठीक है। वहीं अगर आप कंट्रोल वाई प्रेस करते हो यानी रीडू, वापस उसे लाना हो तो आप कंट्रोल वाई प्रेस कर सकते हो। और आपको बता दें कि कंट्रोल वाई प्रेस करते ही आप फॉरवर्ड जा सकते हो अपने लास्ट एक्शन से, ठीक है। तो सर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट शॉर्टकट देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो है हमारा ESC। ESC यानी एस्केप बटन का यूज़ आप कब और कब कर सकते हो ये मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैं कंट्रोल के साथ P press करता हूँ तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका प्रिंट का विंडो आ चुका है। अगर सर आप ध्यान से देखोगे इसे राइट साइड कॉर्नर पे तो आपको यहाँ पे कट यानी कि क्लोज का बस आपको ऑप्शन शो हो रहा है, ठीक है। आपको जब कभी भी इस तरीके का विंडो शो हो जिसमें आपको ओनली क्लोज का ऑप्शन शो हो, कट का ऑप्शन शो हो, तो आप यहाँ से एस्केप बटन का यूज़ करके इसे अपने स्क्रीन से हटा सकते हो, ठीक है। तो अभी आपका स्क्रीन से ये हट चुका है।
तो सर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट जो है डिलीट। अगर आपको यहाँ पे ड्राइंग एरिया में कुछ भी डिलीट करना हो सबसे पहले उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे मैं इस एरो को सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से कीबोर्ड पे प्रेस कर लेता हूँ डिलीट बटन, तो ये आपका एरो डिलीट हो चुका है। तो सर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट को। अभी जैसे ही ये इस इरेजर पे क्लिक करते हैं तो आप देखोगे इस इरेजर का साइज काफ़ी छोटा है। अगर इसे इरेज किया जाए तो देखो आपका ये काफ़ी समय लगने वाला है। तो अगर आप इस इरेजर का साइज को इंक्रीज़ करना चाह रहे हो तो आपको कंट्रोल के साथ प्लस दबाना है। वहीं अगर सर आपको रबड़ का साइज को डिक्रीज़ करना हो तो आप कंट्रोल के साथ माइनस को प्रेस कर लें तो आपका रबड़ का साइज डिक्रीज़ हो जाएगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की तरफ। नेक्स्ट शॉर्टकट जो है आपका Ctrl+I। Ctrl+I से आपका होगा इटैलिक। आप जो भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके रखोगे वो आपका इटैलिक होने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे कुछ टेक्स्ट को टाइप करते हैं माई पीसी करके, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे माई पीसी को टाइप किया गया है। अगर आपको इसको इटैलिक करना हो तो आपको इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद अपने कीबोर्ड पे आपको प्रेस करना है कंट्रोल के साथ आई। जैसे ही आप कंट्रोल के साथ आई प्रेस करोगे तो ये आपका इटैलिक होगा। देख रहे हो, इटैलिक में आपका होगा ये कि हल्का सा आपका ये तिरछा हो जाएगा, ठीक है। वहीं अगर आप शॉर्टकट की से नहीं करना चाह रहे हो तो आप यहाँ पे आके आप आई पे क्लिक कर सकते हो, तो ये आपका इटैलिक हो जाएगा। नेक्स्ट शॉर्टकट जो है आपका Ctrl+U यानी अंडरलाइन करना। अगर आपको किसी भी वर्ड को अंडरलाइन करना हो तो सबसे पहले उस वर्ड को सिलेक्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे टाइप कर लेते हैं माई डाटा करके। जिस तरीके से भी आप यहाँ पे माई डाटा को इसको पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जैसे कि अभी हमने देखा इटैलिक करना, इटैलिक करने के लिए आपको कंट्रोल के साथ आई प्रेस करना था, ठीक है। वहीं अगर आपको इसको अंडरलाइन करना है तो आपको कंट्रोल के साथ you press करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख रहे हो ये आपका माई डाटा में अंडरलाइन हो चुका है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट जो कि है आपका कंट्रोल के साथ ई। कंट्रोल के साथ ई प्रेस करोगे तो आपका प्रॉपर्टीज़ डायलॉग बॉक्स आने वाला है, ठीक है। कंट्रोल के साथ यहाँ पे ई प्रेस करते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे आपका ये प्रॉपर्टीज़ डायलॉग बॉक्स आ रहा है। यहाँ पे आपको सारा डिटेल शो होने वाला है, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हो। तो सर आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट शॉर्टकट को देखते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं सर, और आपको प्रेस करना है F11। जैसे ही आप F11 press करोगे तो आप इस पेज को फुल स्क्रीन में देख पाओगे। जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो आपका ड्राइंग एरिया आपको फुल पेज में आपका शो हो रहा है। अभी जैसे आप फुल स्क्रीन में हो और आपको फुल स्क्रीन से बाहर निकलना हो तो आपको सिंपली एस्केप दबाना है और वापस आप अपना पेंट पे आ जाओगे। नेक्स्ट शॉर्टकट जो है सर आपका कंट्रोल के साथ are. Control के साथ आर प्रेस करने से आपका जो है रूलर शो होने वाला है। तो कंट्रोल के साथ यहाँ से आर प्रेस करते हैं तो आपको यहाँ पे रूलर शो हो रहा है।
आपको बता दें कि रूलर का यूज़ तब किया जाता है जब कोई ड्राइंग या फिर पेंटिंग को आप एग्जैक्ट बनाना चाह रहे हो, उसमें आप थोड़ा सा भी डिफरेंस होने नहीं देना चाहते हो, तो आप रूलर का यूज़ करके अपने ड्राइंग या फिर इमेज को एक्यूरेट बना सकते हो। तो सर बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की और नेक्स्ट शॉर्टकट जो है हमारा कंट्रोल के साथ जी। कंट्रोल के साथ जी जैसे ही प्रेस करोगे तो आपको शो होने वाला है ग्रिड लाइन। तो कंट्रोल जी प्रेस करते हैं और यहाँ पे आप देख रहे हो ग्रिड लाइन्स। अगर सर आप ग्रिड लाइन को यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारे छोटे छोटे स्क्वायर बॉक्स शो होने वाले हैं, ठीक है। अगर आप लोग सर याद करोगे तो आपने मैथ में ग्राफ पेपर को देखा होगा, ठीक है। आपका ग्राफ पेपर कुछ इसी प्रकार का रहता है। तो सर बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की ओर, जो कि है कंट्रोल के साथ पेज अप। कंट्रोल के साथ जैसे ही आप पेज अप को प्रेस करोगे आपका ड्राइंग पेज जूम होने वाला है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। पेज अप प्रेस किया जा रहा है, ये आपका ड्राइंग जूम होते जा रहा है। वहीं सर आपको ड्राइंग पेज को जूम आउट करना हो तो आपको कंट्रोल के साथ पेज डाउन प्रेस करना है। तो आप देख रहे हो इस तरीके से आपका जूम आउट होते जा रहा है। और भी करना चाहो तो देखो आपका ये जूम आउट होते जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट शॉर्टकट जो है लेफ्ट एरो। लेफ्ट एरो देखो, अगर आप लेफ्ट एरो प्रेस करोगे तो आपका ऐसे नहीं काम करेगा। लेफ्ट एरो को यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले उस ड्राइंग या फिर इमेज को सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे ग्रीन लाइन को हटा देते हैं। अब यहाँ से इस ड्राइंग को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के लिए आप कुछ इस तरीके से कर सकते हो। सिलेक्ट करने के बाद जब अपने कीबोर्ड में आप लेफ्ट एरो की प्रेस करोगे आपका जो ये ड्राइंग सिलेक्शन लेफ्ट की ओर जाने वाला है, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो। वहीं सर अगर आपको राइट की ओर ले जाना हो तो आप राइट एरो प्रेस करें, ठीक है। और उसी तरीके से अगर आपको अप की ओर ले जाना हो तो अप एरो प्रेस करें और डाउन की ओर तो डाउन एरो प्रेस करें, ठीक है। हाँ जी दोस्तों, तो नेक्स्ट शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट शॉर्टकट जो है आपका F1। F1 जैसे ही सर आप प्रेस करोगे तो आपका हेल्प ओपन होने वाला है। तो जैसे ही यहाँ पे F1 press करते हैं तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका हेल्प ओपन हो रहा है। तो सर बढ़ते हैं आगे और MS Paint की लास्ट शॉर्टकट को देखते हैं। लास्ट शॉर्टकट जो है आपका अल्ट के साथ F4। जैसे ही आप अल्ट के साथ F4 press करने वाले हो तो ये आपका ड्राइंग क्लोज होगा। क्लोज होने से पहले अगर आप इस ड्राइंग को सेव करना चाह रहे हो तो सेव कर सकते हो, या फिर नहीं करना चाहते हो तो नहीं भी कर सकते हो, don't save. अगर आप यहाँ पे कैंसिल क्लिक करते हो तो आपका ये क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल हमें करना क्या है कि इस ड्राइंग को हमें सेव करके और पेंट को क्लोज करना है। तो यहाँ से अल्ट के साथ F4 press करते हैं और यहाँ से इसे सेव कर लेते हैं। सेव आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे डेस्कटॉप पे कर लो, अनटाइटल इसे कुछ नाम दे देते हैं यहाँ से माई पेंट, और यहाँ से इसे सेव करते हैं। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करोगे तो ये आपका सेव होके आपका MS Paint close हो चुका है।
I hope कि दोस्तों आपको MS paint के सारे शॉर्टकट अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। ये सारे शॉर्टकट की आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाले हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो सर तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके का वीडियो आपको लगातार इस चैनल पे मिलते रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहें और व्यस्त रहें।